नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। video को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत video में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो video लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे video लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे video आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी PAID GROUP अगर आपको JOIN करना है तो सिर्फ 8564880530 9696066089 7523864455 यही नंबर है हमारे, सिर्फ जहां पे कॉल या वाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
जून 2022 को होने वाले UPPSC prelims exam के लिए हमारा ये नया पेड CRASH COURSE शुरू हुआ है। इसको आप JOIN करके अपनी पूरी तैयारी UPPSC prelims 2022 की कर सकते हैं। यहाँ पर पूरी डिटेल दी हुई है और आप वाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं इन गिवन नंबर्स पर अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए। video का जो मुद्दा है उस पर आ जाते हैं। इस पर आपको फॉर्म भरना बताया जाएगा, फॉर्म कैसे आप भर सकते हैं UPPSC 2022 का। प्रीलिम्स के लिए जो लोग पहली बार फॉर्म भर रहे हैं उनको भी सब समझ में आ जाएगा। जो लोग सेकंड टाइम भर रहे हैं आप इस video को देख सकते हैं। सेकंड टाइम जो भर रहे हैं वो अपने मोबाइल से ही घर पर भर सकते हैं बहुत आसानी से, बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो लोग पहली बार भर रहे हैं उसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा, आगे के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा अगर आप UPPSC का एग्जाम आगे तक देते रहने वाले हैं। और एक महत्वपूर्ण बात आपको बता देनी है, जैसे पहले अभी मैंने बताया था पिछली बार, पिछले साल जब हम लोगों ने फॉर्म भरा था कि आप ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ऐसा यहाँ पर आप दर्ज करिएगा जिसको आप लंबे समय तक यूज़ करने वाले, क्योंकि आगे की सारी जानकारी और बाकी सारी प्रोसीजर सब उसी से होता है। ओटीपी भी आपके मोबाइल पर आता है, ईमेल पर आता है, तो आप ऐसी ईमेल और ऐसा मोबाइल नंबर फिल करिएगा जिसको आप चेंज नहीं करने वाले हैं। ये एक महत्वपूर्ण बात है। आइए फॉर्म फिलअप करना शुरू करते हैं। एक्टिविटी डैशबोर्ड पर आ जाइएगा, U P P S C dot U P dot N I C dot in ये वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट यही है आयोग की, और कोई फर्जी वेबसाइट में जाकर के पेमेंट मत कर दीजिए। तो आपको यहाँ पर आना है फोर्थ नंबर पर, click here to apply for advertisement number dash combined state upper subordinate services exam 2022, 16/4/2022 में आया था नोटिफिकेशन। इसको हम यहाँ पर फिल कर लेते हैं। तो आइए यहाँ पर क्लिक करना शुरू करते हैं। यहाँ क्लिक करिएगा फोर्थ नंबर पे, ठीक, यहाँ करा हमने क्लिक। अब हम यहाँ पर आ चुके हैं डैशबोर्ड दूसरे पर। अब इसमें जो है आपको पहले तो पोस्ट भी दिखाता था टोटल कितनी है, इसमें नहीं दिखा रहा है, खैर कोई बात नहीं। पोस्ट अभी थोड़ी कम है लेकिन फिर बढ़ जाती है मेंस तक, फिर रिजल्ट आने तक कुछ पोस्ट बढ़ जाती हैं। तो इस पर यूज़र इंस्ट्रक्शंस हैं, कुछ इंस्ट्रक्शन पढ़ने की जरूरत नहीं, जो महत्वपूर्ण था मैंने आपको बता दिया है कि आपको ईमेल और फ़ोन नंबर अपना वो दर्ज करना है जो आप लंबे समय तक यूज़ करने वाले हैं, बदलने वाले हैं। एडवर्टीजमेंट एक बार व्यू जरूर करें, जो लोग स्पेशल क्वालिफिकेशन के लिए फिल करेंगे उन्हें तो जरूर पढ़ना चाहिए, जो लोग रिजर्वेशन क्लेम करने वाले हैं उन्हें तो इसको जरूर पढ़ना चाहिए खुद से। तो आइए बिना देर किए अप्लाई वाले सेक्शन पर आ जाएंगे, यहाँ पर हम लोग क्लिक कर देंगे। एक्चुअली पोस्ट यहाँ पे दिखाता है, मेरी गलती थी, अभी के लिए ढाई सौ है, बाद में बढ़ सकती हैं। तो यहाँ पर PCS परीक्षा 2022 है, तो यहाँ पर हम लोग रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर इस वाले पर रजिस्ट्रेशन। अब यहाँ पर आपसे एक प्रश्न पूछा जा रहा है कि आपने पूर्व में कभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा विज्ञापित किसी पद हेतु ऑनलाइन पद्धति से आवेदन किया है कि नहीं। तो अगर आपने किया है तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, अगर आपने किया तो आप यहाँ पर येस करेंगे और नहीं किया तो नो करेंगे। देखिए, जो पहली बार UPPSC का कोई भी फॉर्म भरने वाले हो यहाँ पर नो करिएगा, ध्यान रखिएगा। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। नो करने के बाद आपको अपना नेम फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, वही ईमेल और मोबाइल नंबर जिसको आप अंत तक रखेंगे, और फिर आपको मदर्स नेम, फादर्स नेम और फिर एक आपका एड्रेस भी फिल होगा। ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पर, आप उसको दर्ज करेंगे और आपका ईमेल और रजिस्ट्रेशन UPPSC के पास चला जाएगा। बस आप प्रोसीड कर देंगे। फिर हम यहीं से चालू करेंगे अपने फॉर्म को। तो जो लोग पहली बार फॉर्म भर रहे हैं वो नो करने के बाद थोड़ा सा फील्ड भरेंगे अपने 10-12 फील्ड, और जो लोग पिछली बार भर चुके हैं वो येस करके सिंपली आगे बढ़ेंगे। तो जिनका फॉर्म भरा जा भरा जा रहा है उनके लिए येस करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि उनका फॉर्म पहले किस, आ, किसी आ, मतलब पिछले साल वाले के लिए भरा हुआ है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग येस पर टैप कर देते हैं। यहाँ पर येस किया हम लोगों ने। जिन भी लोग येस कर रहे हैं वो यहाँ पर अपना ओल्ड रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, वो कोई भी हो सकता है, 2018 का डाल दीजिए, 19 का डाल दीजिए, 20 का डाल दीजिए, ठीक है, 21 का डाल दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जीआईसी का भरा है तो वो डाल दीजिए, आपने आश्रम पद्धति का भरा है, कोई भी आपने UPPSC का अगर एग्जाम दिया है, अपर नहीं भी दिया है पहले, तो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर फिल कर दीजिएगा, उसी डिटेल से आगे फॉर्म आपका ले लेगा। और आप यहाँ पर आरओ का भी जो है डाल सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर हम लोगों ने डाला, अब यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन कोड डालना है एंड then फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर हमको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे फॉर्म भरा गया है तो समीक्षा अधिकारी के लिए उन्होंने अप्लाई करा था, तो इसको हम आगे प्रोसीड कर देते हैं। यहाँ पर क्लिक here to apply पर आप क्लिक कर दीजिए अब दोबारा से। अब ये पेज खुलेगा, अब मैं आपको स्क्रॉल करके दिखा दे रहा हूँ कि अब भरना क्या क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये सब चीज़ें शो करेगा आपकी। अब, अब इसमें आपको सिलेक्ट करना है चॉइस ऑफ एग्जामिनेशन, तो इसमें PCS 2022 एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर नाम शो करेगा आपका, फादर्स नेम शो करेगा, डोमिसाइल शो कर देगा आप हैं कि नहीं। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपको यहाँ पर येस करना है, यहाँ पर आपको येस करना है अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं। अगर आप मध्य प्रदेश या और किसी बिहार से भर रहे हैं तो आपको यहाँ पर नो करना है। देन उसके बाद यहाँ पर are you freedom fighter of Uttar Pradesh, यहाँ पर नो करना है अगर आप नहीं है, एक्स आर्मी पर्सन हैं तो ही करिएगा। और चूँकि इस बार थोड़ा सा एक नई चीज़ भी यहाँ पर आई है नोटिफिकेशन में कि पाँच साल के लिए आपको डिबार किया जाएगा अगर आप गलत जानकारी देते हैं, दिव्यांग हैं तभी यहाँ पर येस करिएगा, स्किल्ड प्लेयर का सर्टिफिकेट है आपके पास तभी यहाँ पर येस करिएगा, ठीक। उसके बाद गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो यहाँ पर आप येस करेंगे, ठीक है। और अभी कभी जो है डिबार किए गए तो यहाँ पर ऑब्वियसली नो करेंगे आप, येस नहीं करेंगे। और तो ई डब्ल्यू एस से अगर आप हैं तो यहाँ पर आपको फिल करना पड़ेगा कि ई डब्ल्यू एस में आप आते हैं कि नहीं आते हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको लिखनी है अपनी, उसके बाद जेंडर अपना लिखना है। कुछ लोग जेंडर गलत कर देते हैं, प्लीज़ ऐसा मत करिएगा, देख समझ के भरिएगा, ठीक है। उसके बाद मैरिड है कि नहीं यहाँ पर लिखिएगा। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर भरना है और ईमेल आईडी यहाँ पर आपको फिल करना है। ईमेल मोबाइल नंबर का मैं बार बार कह रहा हूँ, लगातार कह रहा हूँ कि वही भरिएगा जो आप लंबे समय तक यूज़ करने वाले हैं। ये सब चीज़ें मैं फिल कर लेता हूँ, वो सब चीज़ें कॉन्फिडेंशियल है, आपको देखने की जरूरत नहीं, फिर हम इसमें आगे प्रोसीड करते हैं। अच्छा, एक चीज़ इनके अलावा और फिल करनी थी आपको बताना भूल गए, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के बोर्ड ऑफ मतलब ईयर ऑफ पासिंग बोर्ड का नाम, अपने मार्क्स की डिटेल यहाँ पर भरनी है, बहुत सिंपल सा है। हाई स्कूल इंटरमीडिएट का भरना है और ग्रेजुएशन वाले का नहीं भरना है, वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय मांगते हैं।
और एक आखिरी चीज़ यहाँ पर आपको येस ज़रूर करना है, तभी फॉर्म ये आगे बढ़ेगा, क्योंकि एसेंशियल क्वालिफिकेशन किसी भी पोस्ट के लिए आपका स्नातक डिग्री है तो स्नातक आपने कर रखा है, ये आप ज़रूर फिल कर दीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर वैलिडेट एंड रिव्यू पर क्लिक कर देते हैं, फिर ये हमको रिव्यू करने के लिए बोले, सब चीज़ें आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा, मतलब चेक कर लीजिएगा अच्छे से सब आपने सही भर लिया है कि नहीं। फिर यहाँ पर I have read the instructions पर जो है सावधानी पूर्वक आप पढ़ भी लें और तभी यहाँ पर आप यहाँ पर टैप कर दीजिएगा तो ये फॉर्म आगे बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन पर यहाँ पर आपको टैप कर देना, अगर आपने सब कुछ भर लिया है तो यहाँ पर हम टैप कर देंगे, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन स्लिप जरूर प्रिंट कर लीजिएगा, कुछ लोग ये नहीं करते हैं, फिर अगर आपका फॉर्म बीच में रह गया, मोबाइल बंद हो गया, इंटरनेट ने अपनी मतलब इंटरनेट चला गया अगर, तो जो है वापस से कंटिन्यू करने में इससे सहायता मिलती है। ये रजिस्ट्रेशन स्लिप पर प्रिंट के लिए क्लिक जरूर कर लीजिए और इसको अपने आ, मतलब मोबाइल में सेव कर लीजिए एज अ डॉक्यूमेंट। अब यहाँ पर ये सब करने के बाद आपको फ़ी जरूर सबमिट करनी है, तभी ये फॉर्म आगे बढ़ेगा, फोटो सिग्नेचर तभी सबमिट होंगे, तभी फाइनल सबमिट होगा। एक सौ पच्चीस रुपये लिखा है, लेकिन छः रुपये बैंक चार्जेस लग जाते हैं अगर एस बी आई का नहीं है आपका, तो ये आपको ऐसे फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं, click here to pay the required fee, तो फिर ये फॉर्म आगे बढ़ जाएगा आपका। नाउ अगेन अभी अगर आपको फिर से कुछ अगर इसमें चेंज करना है, आप यहाँ पर अपनी domicile, caste, sub caste category ये सब चेंज कर सकते हैं। अभी भी एक मौका और दे रही है, अगर आपने आ, सब चेक कर लिया है तो आप इसमें नो करके आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको चेक करना है दोबारा से तो यहाँ पर येस कर सकते हैं। आ, ये मैं यहाँ पर नो कर दे रहा हूँ, आशा है आपने अब तक तो क्लियरली पढ़ ही लिया होगा, तो इसको नो करके आगे बढ़ जाइएगा। तो यहाँ पर नो कर देते हैं। तो यहाँ पर आपसे मांग मांग रहा है डिपोजिशन फ़ी, फ़ी सबमिट करने के लिए यहाँ पर मांगा जा रहा है, तो ऑब्वियसली आप यहाँ पर टैप कर दीजिए। पेमेंट मोड यहाँ पर कई सारे हैं, आप यहाँ पर ब्रांच से भी दे सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से दे सकते हैं, नेट बैंकिंग से दे सकते हैं और यूपीआई से भी दे सकते हैं। अब देखिए अगर आप पेमेंट कर देंगे ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेस आ जाएगा, इस पर आप ओके कर दीजिएगा। फिर पेमेंट रसीद आ जाएगी, इस पेमेंट स्लिप को भी एक आप मैं कहूँगा कि एक बार आप प्रिंट जरूर करें, ज़रूरी नहीं है ले आगे नहीं काम पड़ेगा, लेकिन अगर मान लीजिए आपका सिस्टम बंद हो जाता है तो फिर यहाँ से प्रोसीड करने में आसानी होगी। इसको प्रिंट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से अपने मोबाइल में डाल के इसको प्रिंट कर लीजिएगा, यहाँ पर एज अ पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर सेव, इसको प्रिंट करने के बाद हम प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन पर आ जाते हैं। यहाँ पर फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ पर आ चुका है क्लिक here to proceed. अब यहाँ पर हम फिर से टैप कर देते हैं। अब यहाँ पर अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर वाला विंडो खुल चुका है। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपकी फ़ोटो पुरानी शो करेगा, ठीक है, पुरानी मतलब जो सेकंड टाइम फॉर्म भर रहे हैं, तो आपने पिछले टाइम फॉर्म भरते समय जो फोटो सिग्नेचर दिखलाया था वो यहाँ पर शो करेगा। मेरे हिसाब से आप उसी के साथ आगे बढ़ा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा स्मार्ट हैं और तो आप चाहें तो इसको तो चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। UPPSC कह रहा है कि आप जब डीपी बदल सकते हैं तो इसमें चाहें तो बदल सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से कोई ज़रूरी नहीं। तो अगेन अगर आपको अपनी नई फ़ोटो डालनी है तो इसको जो है चेक मी को क्लिक मत करिएगा। अगर आपको इस अपनी फ़ोटो वही वाली रखनी है जो आपने पहले डाली हुई थी तो यहाँ पर चेक मी कर दीजिए। फिर फोटो अपलोडेड सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा। फिर इसमें प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन पर आप टैप कर दीजिएगा, ठीक है। और हाँ, जो लोग जो है पहली बार भर रहे हैं तो उनको अपनी फोटो सिग्नेचर यहाँ पर भरनी पड़ेगी स्कैन की हुई। यहाँ पर देखिए कुछ सेटिंग्स बताई गई हैं, ये साइज और ये जो है पचास के बी से अधिक नहीं होनी चाहिए। आप आसानी से पेंट वाले सॉफ्टवेयर में जाकर बना सकते हैं, जिनके पास विंडोज़ पीसी अदरवाइज जो है बीस तीस रुपये देकर कैफ़े वाले से अपनी इस तरह की फोटोग्राफ और सिग्नेचर साथ में बनवा सकते हैं, ठीक है। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बीस तीस रुपये में अगर आपको कोई बना कर देता अच्छी बात है। अगर आपके पास लैपटॉप है तो प्लीज़ बीस तीस रुपये मत खर्च करिए, आसानी से ये पेंट वाले सॉफ्टवेयर में बन जाती है, पेंट सभी में होता है।
फिर हम यहाँ पर आकर के फाइनल सबमिशन पर जो है क्लिक कर देते हैं। बाकी सब ऊपर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन शो करेगा, वो जरूरी नहीं देखना। आपको देखना है कि आर यू ग्रेजुएट, यहाँ पर यस जरूर होना चाहिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट है तो यहाँ पर अगर आप यस करेंगे तो आपको किस विषय से पोस्ट ग्रेजुएट है उसका जो है सब्जेक्ट में डालना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन लेवल सब्जेक्ट लिस्ट दी हुई है, इसमें बड़ी लोगों को दिक्कत होती है, कोई इंजीनियरिंग से है तो उसके जो है स्ट्रीम का नाम नहीं दिया रहता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप यहाँ पर उसको जो है लिख दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अदर्स वाला, अन्य विषय वाला, अन्य विषय में लिख करके कौन सा विषय है आपका उसका नाम हिंदी में लिख दीजिएगा, ठीक है। इंग्लिश में अगर ऑप्शन हो तो इंग्लिश में लिख दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई जो है जियोलॉजी से किए हुए तो वो भूगर्भ शास्त्र पर क्लिक कर सकता है, ठीक है। ज़्यादातर लोग इंजीनियरिंग वाले होते हैं तो यहाँ पर अभियंत्रण में आपको अपनी स्ट्रीम मिल जाएगी, जैसे यांत्रिक अभियंत्रण है, उसके बाद ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है तो विद्युत अभियंत्रण हो गया, मनोविज्ञान है तो आपका मतलब जो है साइकोलॉजी हो गया, उसके बाद सिविल अभियंत्रण, सिविल इंजीनियरिंग है आपका, सॉफ्टवेयर वाला नहीं मिल रहा है जिसमें ज़्यादा लोग होते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है। आप इसमें अन्य विषय पर क्लिक कर दीजिएगा, अगर आपकी स्ट्रीम नहीं मिल रही है तुरंत आप अन्य विषय पर यहाँ पर टैप कर दीजिएगा। या मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, अगर आपका फाइनल ईयर में जूलॉजी और बॉटनी रहा हो तो जंतु विज्ञान तो दिया इसमें, लेकिन बॉटनी तो दिया नहीं, पादप विज्ञान, तो यहाँ पर अन्य विषय कर दीजिएगा, जंतु विज्ञान और एक अन्य विषय, ठीक है। ऐसे ही अगर आपका मल्टीपल स्ट्रीम है तो एक जो इसमें है वो चूज़ कर लीजिएगा, अदरवाइज जो है अन्य विषय कर दीजिएगा इसको, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब यहाँ काफ़ी लोग पूछते हैं other qualification for specific post, अगर आपको स्पेसिफिक पोस्ट चाहिए कोई तो उसकी क्या क्या क्वालिफिकेशन है उनका ब्यौरा यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। कि मतलब अगर आपको उप निबंधक सहायन अभियोजन अधिकारी बन, बनना है परिवहन का, तो इसमें आपको विधि द्वारा स्नातक होना चाहिए। अगर आप हाँ हैं, मतलब अगर आप हैं और इस पोस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो हाँ करिएगा, अदरवाइज इसको नहीं रहने दीजिएगा। तो यहाँ पर बाकी सारे भी दिए हुए हैं कि अगर आपको ऑडिट ऑफिसर बनना है तो आपको कॉमर्स ग्रेजुएट होना चाहिए, अगर आप जा रहे हैं इस पोस्ट के लिए तो आप यस करिएगा, अन्यथा नो रहने दीजिएगा। ऐसे ही बेसिक शिक्षा अधिकारी के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना जरूरी है। ऐसे ही बाकी में केमिस्ट बनना है तो आपको एमएससी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से होना चाहिए। फिर श्रम प्रवर्तन अधिकारी है तो समाजशास्त्र, श्रम कल्याण, श्रम कानून, वाणिज्य, समाजशास्त्र या सामाजिक कार्य किसी में से एक में होना चाहिए। होटल मैनेजमेंट में आपको होना चाहिए डिग्री अगर आप व्यवस्था अधिकारी या व्यवस्थापक संपत्ति विभाग में जाना चाहते हैं। कर निर्धारण में आपको कम से कम पचपन प्रतिशत अंकों सहित कॉमर्स में अथवा अर्थशास्त्र में स्नातक उपाधि होना चाहिए। ये मैंडेटरी फिल करना कि आपको देवनागरी लिपि आती है कि नहीं, आप इसमें जो है येस करेंगे। ऑब्वियसली आप मेंस में अगर हिंदी का पेपर देंगे तो आपको आती तो है ही। फिर आपको अपना बेसिक एड्रेस फिल करना है, तो आपको एड्रेस फिल करने के बाद अपना राज्य चुनना है, तो आप उत्तर प्रदेश से हैं तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा आपको। उत्तर प्रदेश का ऑप्शन यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा आप और अपना बेसिक एड्रेस फिल कर दीजिएगा, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस इसको बोल रहे हैं, यहाँ पर आप उत्तर प्रदेश लिख दीजिए। तो फिर आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट नेम चूज़ करना है। डिस्ट्रिक्ट नेम बहुत महत्वपूर्ण है और सेंटर एलोकेशन इसी के हिसाब से होता है। कोई सेंटर की चॉइस नहीं मांगी जाती UPPSC में, आपके इसी एड्रेस के आधार पर आपको दिया जाएगा। तो जिस भी सिटी में आपको चाहिए, फॉर एग्जांपल अगर आप हैं तो इलाहाबाद से प्रिपेयर कर रहे हैं, कानपुर में आप एग्जाम देना चाहते हैं इलाहाबाद में, तो इलाहाबाद वाले घर का एड्रेस डालिएगा, हॉस्टल का मत डालिएगा। फिर सब कुछ भरने के बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके कैप्चा फिल कर देना है। फिर आप इसको जो आगे बढ़ा सकते हैं। इसमें हम सबमिट पर क्लिक कर दे रहे हैं, लास्ट स्टेज है। इसमें आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म जरूर डाउनलोड करके रख लीजिएगा आगे के लिए। यहाँ पर भी हम इसमें डाउनलोड पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर जाकर के अपना एप्लीकेशन फॉर्म जरूर यहाँ पर आप डाउनलोड कर लीजिएगा अपने मोबाइल में या लैपटॉप में। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिशन की डेट और टाइम यहाँ पर लिखा हुआ है और अंडर प्रोसेसिंग ही लिख करके आएगा अभी, ठीक है। इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। बस यहाँ से आपका फॉर्म भर जाता है।